The film became first film in the history of Pakistani cinema, पकस्तानी फिल्मों के लिए जो नॉन हॉलिडे पर आकर, लाइफ टेम ने 30 क्रोर्स का बेंचमार्ट क्रॉस किया. Hello everyone, आई थोबैक में जिस फिल्म के हम बात करने जा रहे हैं, उसका नाम है तीफा इंटरबल. तीफा इंटरबल पाकस्तान में एक बहुत ही बड़ी ब्लॉक्बॉस्टर साबित हुई थी. तीफा इंटरबल केम ओन नॉन हॉलिडे और इस फिल्म ने एक मित थी पाकस्तान में, कि फिल्म सिर्फ और सिर्फ ईद के उपर बड़ा बिजनेस कर सकती है, उस मित को तोड़ा था. Well, दे फिल्म बिकेम फिल्म इन थे हिस्ट्री और पाकस्तानी सिनिमा, पाकस्तानी फिल्मों के लिए जो नॉन हॉलिडे पर आकर लाइफ टेम में 30 क्रोर्स का बेंचमार्ग क्रॉस किया. Well, अगर हम इसकी ओपनिंग की बात करें, फिल्म ने अपने ओपनिंग वीकेंड पर ही 7 क्रोड से जायत का बिजनिस किया, यानिके 7 क्रोड से उपर का बिजनिस किया. And in its opening week, फिल्म क्लेक्टेड अराउं 11.5 क्रोड, 11.30, 11.40, इस तक का बिजनिस किया. अगर हम बात करें, तो फिल्म के पहले अफ़ एक इंदे जनिर्टेड इलेक्शन भी आए. अब जनिर्टेड इलेक्शन ने काफी साधा देंट किया फिल्म को. फिल्म को तकरीबन 7 क्रोड, 12 क्रोड यानिके 1.5 क्रोड, तो सिर्फ जवानी पिर्नियानी के पीछे था ये नमबर, विच इस एफिल्म कमिंगोने नॉन हॉलिड़े. सिर्फ यही नहीं, 12.5 क्रोड के बाद फिल्म ने जो ट्रेंडिंग दिखाई इसके बावजूद के तीन अफ़ते के बाद इद लजा आई और जवानी पिर्नियानी 2 और परवाज एजनून जैसे बड़ी फिल्मों ने सिल्मा गरों में जगा ले ली, उसके बावजूद ये फिल्म चलती रही and close to it run over 33 quotes and still stands in the top 5 grossing films of all time in Pakistan. और ये एक वाहिट पाकिस्तानी फिल्म है top 5 में जो non holiday पे आई. इदर ये चीज़ में फिर कहना चाहूंगा कि ये फिल्म non holiday पे आई because इदर ये ही समझा जाता था इससे पहले कि जब भी फिल्म एट पर release की जाए, सिर्फ तब ही एक फिल्म बड़ा business कर सकती है. ना सिर्फ फिल्म ने बड़ी ओपनिंग ली, बलकि फिल्म ने ये प्रूफ किया कि फिल्म को content अच्छा हो, तो फिल्म लंबी run में अगर वो एक पर नहीं आई तो भी चल सकती है और एक बड़ा business कर सकती है. Well, it was the first film for Ali Zafir. Ali Zafir की तमाम फिल्म में जो हिंडिया में ने की, वो किल दिल हो, वो मेरे प्रदर की दुल्हन हो, वो चश्मे बद्दूर हो, ये एक छोड़ी फिल्म लंदेन, परिस, नियॉर्क जैसी हो, और सब ने हमेशा पाकिस्तान में काफी अच्छी ओपनिंग ली. Well, Tiffin Trouble was his biggest opening till date, और अब हम देखेंगे के आगे वो कौन से फिल्म लाते हैं, but for now, Tiffin Trouble ने जो रेक्ड्स क्रेट किये नौन होलिडे पराके, they are still standing for the non-holiday films, और वो खडे रहेंगे, because Tiffin Trouble created a new trend that a film coming on non-holiday can cross big two, we'll see that which film in the coming days will challenge the numbers of Tiffin Trouble. झाल